नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल connectontech पर। तो दोस्तों, अभी मैं आपको batane wala hun कि कैसे आप घर बैठे अपनी pnb की पासबुक को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हमें पासबुक डाउनलोड करने के लिए बैंक जाना पड़ता है और वहाँ पर हम मशीन से पासबुक को प्रिंट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम बैंक नहीं जा पाते क्योंकि हम अपने बिज़ी होते हैं अपने काम में, अपने व्यापार में या अपने जॉब में, तो हम नहीं जा सकते बैंक। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे अपना pnb का पासबुक डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल पे अभी नए आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर से हम डाउनलोड कर लेंगे अपना PNB ONE app. तो यहाँ से दोस्तों हमने PNB ONE app on कर लिया है। तो अभी दोस्तों इस पे हम कैसे अपना क्रिएट करते हैं, मोबाइल बैंकिंग कैसे स्टार्ट करते हैं, इसके बारे में मैं आपका वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट करके बोल देना मुझे। तो अभी दोस्तों यहाँ से देखिए हमने अकाउंट बना रखा है, यहाँ पर ये नाम आ रहा है मेरा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें एंटर करनी है चार अंकों की पिन नंबर जो कि हमने सेट करी थी, वो भी उस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो अभी हम यहाँ से ये डाल देते हैं अपना, और यहाँ से डालने के बाद ये हमारा साइन इन हो जाएगा। तो अभी हम इसको डाल देते हैं यहाँ से। तो चलिए यहाँ से हम टाइप कर देते हैं जो हमारा पासकोड है। अब दोस्तों यहाँ से हमने पासकोड को कर दिया एंटर और यहाँ से ये हमारा ऐप ओपन हो गया। अब यहाँ पर एक नोटिफिकेशन सा आएगा, इसको ओके कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से देखिए ये हमारी सारी saving account, deposit account, credit card सब इसके बारे में डिटेल यहाँ पर पूरी मिल जाएगी। और यहाँ पर देखिए सारा ये हमें ऑप्शन बहुत सारे मिल जाते हैं, फंड ट्रांसफ़र वगैरह। बहुत ही अच्छा इंटरफेस है, स्पीड वगैरह बहुत अच्छी है। तो इसे आप जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए अगर आपका अकाउंट pnb में है। तो दोस्तों यहाँ से अभी हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है एम पासबुक। तो यहाँ से हम एम पासबुक पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से हमें अपना अकाउंट सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से हम अकाउंट को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो भी आपका अकाउंट होगा उसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो अभी हमने यहाँ से अकाउंट सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ से ट्रांजैक्शन पीरियड के ऊपर क्लिक करेंगे हम। और दोस्तों यहाँ से देखिए फ्रॉम डेट आ रही है बीस सात से बीस सात तेईस तक की, मतलब कि पिछले साल से ये तीन सौ पैंसठ दिन का डाटा देता है। देखिए यहाँ पर साफ साफ इनने मेंशन करा है। तो यहाँ से हम इसको जो है डेट भी चेंज कर सकते हैं। इस पर हमें यहाँ से कैलेंडर पे आ, क्लिक करना होगा और यहाँ से हम डेट चेंज कर सकते हैं जो भी हमें डेट चाहिए। तो अभी हम इसी डेट का पीडीएफ डाउनलोड करके दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों यहाँ से हम अब सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ से सर्च पे हमने क्लिक कर दिया। अब यहाँ से देखिए ये प्रोसेसिंग हो रही है।
और दोस्तों यहाँ से देखिए ये हमारी ट्रांजैक्शन शो होने लग गई है यहीं पर। और अगर हम चाहते हैं कि इसको पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करें तो नीचे लिखा हुआ है डाउनलोड पीडीएफ। तो दोस्तों यहाँ से हम डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से देखिए ये हमारे सामने पीडीएफ का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, ये वाला। तो पीडीएफ के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ से हमने ये क्लिक कर दिया। अब दोस्तों यहाँ से देखिए ये हमारा पीडीएफ का यहाँ से ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम पीडीएफ पे चले जाएंगे अपने, और यहाँ से देखिए अब हमारे सामने ये, अब यहाँ पर दोस्तों ये मांग रहा है this file is protected. तो दोस्तों यहाँ पर जो भी आपका पासवर्ड होगा वो आपका बैंक अकाउंट नंबर ही होगा। तो यहाँ से आप अपने बैंक अकाउंट का नंबर डाल देंगे और यहाँ से ओपन कर देंगे। तो अभी मैं इस स्टेप को स्किप करता हूँ और ये पासवर्ड डाल के आपको आगे का दिखाता हूँ। तो अभी दोस्तों यहाँ से मैंने देखिए पासवर्ड डाल दिया है। अब यहाँ से दोस्तों हम ओपन पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से देखिए ये हमारी पीडीएफ फॉर्मेट में आपको पासबुक दिख रही होगी, ये पूरी पासबुक यहाँ से हमारे सामने आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने पीएनबी बैंक की पासबुक को डाउनलोड कर सकते हैं घर बैठे-बैठे। इसमें पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी, ट्रांजैक्शन कब कब कैसे कैसे ट्रांजैक्शन हुए। तो दोस्तों बहुत ही इजी प्रोसेस था। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep watching. Thank you and bye bye.